नमस्कार, आज मैं आप सबके सामने एक ऐसे मुद्दे को लेकर आ रहा हूँ जिसकी खूब चर्चा है कि महाराष्ट्र में जो नतीजे आए वो ईवीएम के हैक करने की वजह से आए। और इस मुद्दे को लेकर के महाराष्ट्र में सियासी ड्रामा चढ़ गया है। पूरे देश भर में लोगों की प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं और साथ ही साथ जो राजनीतिक पंडित अब तक टीवी चैनलों पर बैठ रहे थे उन सभी के अंदाज फेल हो गए। उसकी वजह कुछ दूसरी थी, लेकिन अब लोगों को लग रहा है कि ईवीएम की वजह से ये सब कुछ नुकसान हुआ महाविकास अघाड़ी को। ज्येष्ठ समाज सेवक जो हैं बाबा आढ़ाव, उन्होंने भी पुणे में एक बड़ा आंदोलन ईवीएम के खिलाफ शुरू किया, जहां पर भारत के ज्येष्ठ जो पॉलिटिशियंस हैं शरद पवार, वो भी वहां पर गए। इसके अलावा उद्धव ठाकरे साहब गए, अजीत पवार साहब गए, तमाम सारे अलग-अलग नेता वहां पर गए। लेकिन इस पूरे मामले में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो है, किसी ने क्या जनता की नब्ज़ पहचानी थी क्या? ये जो सवाल है, ये कई ऐसे सवाल हैं जिनको लेकर के आज जवाब तलाशने की ज़रूरत है लोगों को। मैं आप लोगों के सामने इसलिए आया हूँ कि मैंने पूरे इलेक्शन के दौरान, जब से इलेक्शन अनाउंस होने वाला था और जब अनाउंस हुआ और उसके बाद आगे एक महीने तक महाराष्ट्र में करीब पाँच हज़ार किलोमीटर की यात्रा की। अलग-अलग तहसील में गया, गांव में गया, अलग-अलग ज़िले में गया, विधानसभाओं में गया और चंद्रपुर से लेकर के और सावंतवाड़ी तक, चाहे वो उत्तर महाराष्ट्र हो, पश्चिम महाराष्ट्र हो, विदर्भ का हिस्सा हो, कोंकण का हिस्सा हो और चाहे पुणे की बेल्ट हो, पूरी बारामती और आसपास की मराठवाड़ा का हिस्सा हो, मुंबई का हिस्सा हो, सब जगहों पर गया। सब जगहों पर जो नतीजे आए वो बिल्कुल अप्रत्याशित थे, जिसकी तुलना लोगों ने नहीं की थी, खासकर पॉलिटिशियंस ने नहीं की थी, वो ऐसे नतीजे आए। तो उन नतीजों के पीछे अब ईवीएम को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। ईवीएम हैक होती है कि नहीं हैक होती है, ये टेक्निकल इशू है, मैं इस पर जाना नहीं चाहूँगा, लेकिन कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखूँगा जिसको लोगों को जानने की ज़रूरत है, राजनेताओं को जानने की ज़रूरत है। पहली चीज़, जिस तरीके के जो तमाम सारे सर्वे आए, सर्वे पर सैंपल सर्वे क्या रहे, सैंपल उनके कितने रहे, वो अलग इशू है, कहाँ से उन्होंने उठाया, कितने लोगों के सर्वे किए और उस आधार पर उस गणित पर पहुँचे कि कौन आगे बढ़ रहा है, कौन पीछे जा रहा है। लेकिन जो नतीजे आए, नतीजों के पीछे कुछ प्रमुख जो कारण सात आठ रहे, उसको मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा कि आखिर महायुति की इतनी सीटें आई कैसे, बीजेपी इतना कामयाब कैसे हुई, इस सारी चीज़ों को कुछ फैक्ट्स हैं। क्यों एकनाथ शिंदे और अजीत पवार, जिनको ये कहा जा रहा था कि पंद्रह सीटें बीस सीटों में सिमट जाएँगे, उनकी सत्तावन सीटें शिवसेना की आती हैं, इकतालीस सीटें अजीत पवार की आती हैं, एक सौ बत्तीस सीटें अकेले बीजेपी की आ जाती हैं। ये बड़ा एक नंबर है <clears throat> और अब तक के इतिहास में बीजेपी को सबसे ज़्यादा सीटें मिली हैं महाराष्ट्र के भीतर विधानसभा चुनाव में। <clears throat> आखिर क्यों और किस लिए, इस पर कुछ फैक्ट्स मैं आपके साथ रखूँगा। इन 5000 किलोमीटर की यात्रा में जो सबसे बड़ा फैक्ट्स मैंने खोजा और जो जिन पर मैं लगातार टीवी चैनल्स पर भी कहता रहा <coughs> कि आखिर कौन <coughs> कौन सा ऐसा फैक्ट्स है। मराठा बनाम ओबीसी की लड़ाई में महाराष्ट्र के भीतर ओबीसी का पूरा का पूरा, मतलब अगर 45 फीसदी ओबीसी पूरे महाराष्ट्र में है, उसमें 45 का करीब 90 फीसदी हिस्सा ओबीसी का आरक्षण के मुद्दे पर बीजेपी और महायुति के साथ चला गया। क्योंकि जिस तरीके से देवेंद्र फडणवीस ने पहले दिन से एक भूमिका रखी थी कि मराठाओं को अलग से आरक्षण हम देंगे, लेकिन ओबीसी के आरक्षण को टच नहीं करने देंगे। जो पिछले दो साल से चल रहा था मराठा बनाम ओबीसी की जंग सड़कों पर दिखाई पड़ रही थी, छगन भुजबल जा रहे थे, अलग अलग जो सामाजिक कार्यकर्ता है हाके अलग आंदोलन कर रहे थे, मनोज जरांगे पाटिल अलग आंदोलन कर रहे थे। मराठा बनाम ओबीसी की जंग में जो सबसे बड़ा समाज है ओबीसी समाज, वो उसका पूरा अधिकतर हिस्सा जितनी भी ओबीसी में एस सी एस टी में जातियां हैं जो सत्ताईस फीसदी आरक्षण के दौरान आती हैं, वो सभी जातियां करीब नब्बे फीसदी वो महायुति के साथ चली गई, बीजेपी के साथ चली गई या फिर शिवसेना या एनसीपी अजित पवार के पास चली गई, जिसके कारण वहाँ पर काफ़ी कुछ डैमेज महाविकास अघाड़ी को हुआ। उन्हें उम्मीद थी कि मराठा और ओबीसी मिलेगा, लेकिन ओबीसी पूरी तरीके से चला गया। अब रही मराठा की बात, मराठाओं को लेकर के, उनके वोट को लेकर महाविकास अघाड़ी को उम्मीद थी कि मनोज जरांगे पाटिल एक नायक बने हैं और उस नायक के कहने पर मराठाओं का पूरा का पूरा वोट वो महाविकास अघाड़ी को आएगा। लेकिन मैं पूरा मराठवाड़ा गया, विदर्भ का हिस्सा गया, कोंकण गया, उत्तर महाराष्ट्र गया, फिर आपका पश्चिम महाराष्ट्र गया, सब जगहों पर मैंने एक चीज़ देखा कि जैसे ही मनोज जरांगे पाटिल ने यह ऐलान किया कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, पहले उन्होंने काफ़ी बार कहा कि हम जल्द ही इस पर फैसला लेंगे, जो आपके मन में है वैसे ही होगा। बाद में उन्होंने जो ऐलान किया कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, उस दौरान मराठाओं को ऐसा लगा कि मनोज जरांगे पाटिल सामाजिक कार्यकर्ता से ज़्यादा वो कहीं न कहीं राजनीतिक भूमिका ज़्यादा रख रहे हैं। इसलिए मराठाओं ने उनसे जो <clears throat> राजनीतिक अपेक्षा वाले मराठा थे, वो उसमें कुछ परसेंट सेंधमारी महायुति ने लगाई। बाकी का काम जिस तरीके से बीजेपी और महायुति ने, प्रधानमंत्री मोदी ने पहले दिन से बटेंगे तो कटेंगे या एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे जैसे नारे जो योगी आदित्यनाथ और प्रधानमंत्री मोदी के रहे, वो खूब चर्चा में रहे पूरे महाराष्ट्र भर में। मैं कई गाँवों में गया, वहाँ पर जहाँ सीधे दो दो जो है समाज जो हैं, चाहे वो हिंदू समाज हो या मुस्लिम समाज हो, दोनों का जहाँ जी सीधे एक दूसरे के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा तनावपूर्ण माहौल है, वहाँ पर इस नारे ने इतना काम किया कि मराठाओं का भी तीस प्रतिशत हिस्सा करीब करीब वोटिंग में वो खींच ले गया महायुति की तरफ। इसीलिए शायद योगी आदित्यनाथ की सभा की डिमांड पूरे महाराष्ट्र भर में हर जगह से, हर ज़िले से आ रही थी। इतनी सभाओं की डिमांड थी कि योगी आदित्यनाथ की सभाओं को, की डिमांड को पूरा नहीं कर पाई बीजेपी। दूसरा, इसके कारण मराठा जो समाज था वो भले आरक्षण को लेकर के ओबीसी के खिलाफ खड़ा था, लेकिन जैसे ही ये लगा कि इस पूरे मुद्दे में हिंदू बनाम मुस्लिम हो रहा है और देवेंद्र फडणवीस ने वोट जिहाद का नाम दे दिया, धर्मयुद्ध का नाम दे दिया, उसके कारण जो मराठा समाज था उसमें काफ़ी कुछ सेंधमारी हुई और वो वोट मराठाओं का वो चला गया महायुति को। यानी जो मराठाओं का वोट बैंक है उसमें करीब तीस फीसदी की सेंधमारी बीजेपी या महायुति ने की और ओबीसी की 90 प्रतिशत और सेंधमारी की और मराठाओं की हिंदुत्व के मुद्दे पर करीब 30-35 प्रतिशत की जो सेंधमारी थी वो महाविकास अघाड़ी के वोट बैंक से महायुति ने कर ली, जिसके कारण नतीजे ये हुए कि मराठवाड़ा में अमित देशमुख की सीट छोड़ करके पूरा का पूरा सुपड़ा साफ हो गया। उसके पीछे ही की खास वजह ये रही, ओबीसी बीजेपी महायुति के साथ चला गया, <clears throat> Maratha का तीस फीसदी हिस्सा जहाँ हिंदू मुस्लिम जैसी कंडीशन थी, वहाँ तीस फीसदी मराठाओं का हिस्सा हिंदुत्व के नाम पर वो चला गया बीजेपी महायुति के साथ। क्योंकि हिंदुत्व का कार्ड जो था वो बीजेपी ने बहुत तेज़ी के साथ खेला और आखिरी तक आते आते ऐसे Videos वायरल होने लगे और उसके ठीक पहले नोमानी जैसे लोगों ने जो खुलेआम ये कहा कि मुस्लिम समाज में उसका बहिष्कार होगा जो महाविकास अघाड़ी को वोट नहीं करेगा। तो कहीं ना कहीं हिंदुत्व कार्ड उस पर भारी पड़ा और वहाँ पर काफ़ी कुछ डैमेज हुआ। आरक्षण को मुद्दा जो बनाया जा रहा था वो आरक्षण का मुद्दा हट, अलग हटके हिंदू बनाम मुस्लिम का मुद्दा खूब चला। एक और महत्वपूर्ण चीज़ है, वो शिवसेना यूबीटी के लिए है। शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे को लेकर के पूरे महाराष्ट्र भर में जब मैंने घूमा तो वहाँ पर दो चीज़ें थीं। पहला तो ये था कि जितना मुस्लिम समाज उद्धव ठाकरे से सटता गया, उतना उद्धव ठाकरे का जो कोर वोट था, भले वो एकनाथ शिंदे के साथ नहीं गया हो, लेकिन लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से मुस्लिम समाज सटा और उसके बाद जगह जगह मुस्लिम समाज का जो अलग अलग जगहों पर रिस्पांस रहा, उसके कारण ये हुआ कि आखिर में उद्धव ठाकरे का जो हिंदुत्व वोट बैंक था, उसमें भी सेंधमारी महायुति ने कर ली और वहाँ पर भी काफ़ी नुकसान हुआ। एक और फैक्टर रहा जिसको एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार ने पिछले दो सालों में जो ताबड़तोड़ निर्णय किए अलग अलग महामंडल गठन कर देना, लाडली बहन जैसी योजना लॉन्च कर देना, इन सारी योजनाओं का बहुत खासा असर रहा। और लाडली बहन योजना का तो अप्रतिम असर रहा। हर गाँव में औरतों को, लड़कियों को पैसे मिले हैं। भले उसमें मान लीजिए दो करोड़ का जो इन्होंने पैसे दिए हैं, दो करोड़ में से अगर चालीस लाख भी औरतों ने उससे प्रभावित होकर के अगर महायुति को वोट किया तो उसमें निश्चित तौर पर वोट परसेंट बढ़ना लाजमी था और ये पूरा चीज़ें वो आपकी वोटिंग रिजल्ट में दिखा। मनोज जरांगे पाटिल का जिस फैक्टर को ये कहा जा रहा था कि वही चलेगा, वो पूरा क्लीन स्वीप हो गया, वैसा कुछ नहीं चला क्योंकि जातीय समीकरण हावी हो गया टिकट बंटवारे में। जब टिकट देते समय ये पार्टियों ने ध्यान रखा कि कहाँ पर ओबीसी कार्ड चलेगा, कहाँ मराठा कार्ड चलेगा, कहाँ मुस्लिम कार्ड चलेगा, कहाँ हिंदू कार्ड चलेगा, तो इस तरीके की जो चीज़ें हुई उसमें महायुति ने जिन जिन जगहों पर सीटें दी थी वहाँ पर जातीय समीकरणों को ध्यान में रखा था और शायद इसीलिए ये पूरा का पूरा जो नतीजा आया है उसकी देन है। ग्रामीण इलाके से लेकर शहरी इलाकों में अलग अलग जो फैक्टर्स रहे ये सारे रहे। साथ ही साथ बीजेपी में देवेंद्र फडणवीस की जो छवि रही वो निर्विवाद तौर पर जो है वो करप्शन नहीं करने वाले व्यक्ति के तौर पर रही। तो जब नॉन करप्ट व्यक्ति की छवि लेकर उतरे तो शहरी इलाके में भी उसका फ़ायदा हुआ और जो परप्रांतीय वोट थे, चाहे वो उत्तर भारतीय हो, गुजराती हो, मारवाड़ी हो, बिहारी हो, उसमें सेवेंटी फीसदी हिस्सा या अस्सी फीसदी हिस्सा कहें तो वो बीजेपी अपने साथ लेकर चली गई। शायद यही वजह रही कि ये पूरा का पूरा रिजल्ट जो देखने को मिला, जिसमें जिस तरीके से महायुति को अप्रत्याशित जीत मिली है, उसका नतीजा ये है। हालाँकि अब जो ईवीएम को लेकर के लोग कह रहे हैं, उसका अलग इशू हो सकता है, उस पर मैं जाना नहीं चाहूँगा, लेकिन इन समीकरणों को भी महाविकास अघाड़ी ने नज़रअंदाज किया। <clears throat> Mahavikas Aghadi ने इन समीकरणों को अगर ध्यान में रखा होता तो शायद उसका बेहतर रिजल्ट आता, लेकिन ये समीकरण ऐसे रहे जिसके कारण हाल में बीजेपी को और महायुति को अच्छा रिजल्ट महाराष्ट्र के भीतर मिला। Thank you.